हेलो बच्चों कैसे हैं आप सब आई होब यौल आ फाइन बच्चों आज हम लोग हमारे मेकानिकल प्रापरिटीज अफ फ्लूइट्स के सिनॉपसिस को देखेंगे जूकि हम लोग को इस चाप्टर का टेस्ट बच्चों होगा सेकेंड जुलाई 2021 को शाम पांच बचे हमारे एप पर तो वहाँ पर आप जाकर के इसको देंगे तो इसका जो फ्री सिनॉपसिस है वो मैं आप लोग को अभी प्रवाइड कर देता हूं आपको इस चाप्टर में बच्चों दो से तीन सवाल आने के probability है कहां पर MST-CET में कितने सवाल दो से तीन सवाल ठीक है इसके बाद जो है यह चाप्टर में आपको मेजरली चार पार्च पढ़ने है कोई के करके मैं आपको भी समझाता हूं सबसे पहला reduce वाला निकाल करके जो बच जाएगा उसकी बात कर रहा हूं म है तो आपको मेजरली चार पार्च पढ़ने सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है सबसे पहले आपको इस chapter में देखना है फ्लूइट के बारे में फिर आपको surface tension पढ़ना है फिर आपको थोड़ा सा hydrodynamics देखना है ठीक है तो आपको जो है इस chapter में 4 major इससे पढ़ने है जि बिल्कुल भी गब्राना नहीं है चैप्टर बहुत आसान है बिल्कुल गब्रानी की जरुत नहीं है आई इसको समझते हैं ठीक है सबसे पहला पार्ट जो हम लोग को इस अप्टर में पढ़ना है वो क्या है फ्लूइड तो फ्लूइड के बारे में थोड़ा सा बताता हूं सबसे पहले आपको क्या जानना है फ्लूइड क्या ओता है इसन सबस्टेंसित निया सबस्टेंसित थे हैं तो उस अब्च-ठांश सबस्टेंसि कर सकते हैं उसको क्या बोलता है fluid बोलते हैं समझ में आगे लेमेंस लैंग्विज में यही क्या आपका fluid है जब मैं पढ़ा रहा था तो मैंने और भी कुछ definitions में इसके edition किया था लेकिन अभी फिलाल आपको या याद रखना है अपने MST CT examination के लिए कि जो आपका जो substance क्या करता है flow कर जाएगा उसका हम लोग क्या बोलेंगे उसका हम लोग fluid बोलेंगे जैसे हमारी gas gas flow कर जाती है आपका liquid flow कर जाता है movement में यानि basically चलने में और flow करने में क्या difference है वह मैं आपको पहले भी लेक्षिन में बता चुका हूँ अभी आपको सिर्फ क्या याद रखना है कि जो जिसका मुम में जिसका flow हो जाता है उसको लोग क्या बोलते है ठीक है ना तो एक्जांपल क्या आपके fruits की बात होगी इसके बाद आगे ऐसके बाद आपको मैंने समझा दिया अब इसके बाद जो है to हम लोग कोई सैंप्टर में देखना है वो कौन सा है वह आईडियल होता है जो non viscous होता है विसकस यांनी क्या गाढ़ापन बिलकुल गाढ़ा नहीं होता कॉन आपका इडियल Chirotation होता है उसके अंदर भा़रे नहीं बनते है एडीज नहीं बनती समझ में आ गया तो non viscous होता है रोटेशनल होता है उसका बिलकुल honesty फ्लो होता है समझ आ गया लोगा का सुख़ा है कुछ उसकी प्रापर्टी इस इक इसकी प्रापरट्टी में जब तसा मैं बिसकॉसिटी नहीं पड़त है तब तक लोग इस आप था कौन सा distraction हम लोगा करना है बले हम बात करें यहाँ पर फ्लूलिट की लेकिन हमं यहाँ पर बात अ क्या है क्वों बढ़ना मैं खिंक बादे गांपर इसके प्रोपेटिस क्या है यह ओता है ए reef को ठेके ना उसके बाद स्टीडी फ्लो एक्सेटरा एक्सेटरा ये सब कुछ मतलब क्या कहते हैं उसको परम पारम पर इक बाते हैं जो बतानी पड़ती है चाप्टर की शुरुवात में तो मैंने आपको बता दी तो ये कुछ चीदे मुझे बतानी पड़ी अब हम लोग क्या करते हैं मुद्दे पर आते हमारा मुद्दा है सर्फेस टेंशन तो हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि उसी से सवाल आने की प्रवाबिटी सबसे जाधा होती है क्लेर हो क्या सब्सक्राइब चली आई लोग पढ़ते हैं तो हम ल कि एड़ेजिव फॉर्स के बारे में पढ़ना है को एड़ेजिव फॉर्स क्या होते हैं पहले भी आपको बिता चुका हूं मैं दो सेम टाइप के मॉलिकुल की बीच में जो फॉर्स होगा उसको क्या बोलेंगे एड़ेजिव फॉर्स एक्जाम्पल के तोर पे जैसे एक में पानी भरावा है अगर ग्लास में पानी भरावा है तो दो वाटर मॉलिकुल की बीच में जो फॉर्स होगा उसको आप लोग क्या बोलेंगे लेकिन आपके वाटर मॉलिकुल और ग्लास मॉलिकुल की बीच में जो फॉर्स होगा उसको आप लोग क्या बोलेंगे एड़ लिक्वीड की सर्फेस प्रॉपर्टी है लिक्वीड की सर्फेस प्रॉपर्टी में क्या खास बात है यह लिक्वीड की सर्फेस प्रॉपर्टी में खास बात है कि जैसे container है, container में آپने क्या कर दिया, water बर दिया, तो यह property कहती ही कि water की, जो surface है, क्या कोई भी liquid हो सकता है, water हो सकता है, share हो सकता है, कोई भी liquid हो सकता है, तो जो आपकी water या किसी भी liquid की जो surface होती है, उस surface ऐसे बिएफ करती है, जैसे rubber की तनी हुई चादर कैसे बहुत करती है जैसे रबर की खिचिवी चादर हो बिल्कुल वैसा बहुत करती है बात समझ में आगे क्लियर है तो सर्फेस टेंशन एक ऐसी प्रॉपर्टी है वह आपको वापको यह बताता है कि जो आपकी liquid की surface होती है वो इस तरीके से भी एफ करती है जैसे वो surface जो है एक rubber की तनी हुई चादर है समझा गया clear हो गया इसके बारे में बहुत detail में बताया थे मैंने एक story में आपको पूरा समझाय तक है अब इसकी अपने को जाता चर्चा नहीं करने अपने को बस क्या करना है इसके फॉर्मलेस को देखना है और यह देखना है कि हमारे सवाल कैसे हाल होंगे ठीक है clear होगे तो इसकी हम लोग surface को अलग से बनाएंगे तो कुछ इस तरीके से समझ लोगे है ठीक ना ऐसे कुछ है स्क्वेर है तो कुछ इस तरीके से इसकी surface को मैंने बनाए तो यह आपकी क्या है यह आपकी जो है water की surface है अब water की के लिए हमने एक तरीका लिया था कि हम लोग क्या करेंगे बिल्कुल लाइन खीचेंगे उस लाइन के इस साइट पर भी फोर्स होगा और इस साइट पर भी क्या होगा फोर्स होगा तो यहाँ पर जो भी पार्टिकल है उसको पगड़के खीचेंगे कि यूणिट लेंद्ध में जितना फूर्स होगा उसी को सर्फेस टेंशन बनता ना वक्च्वों सर्फेस टेंशना स्कॉर्स का होता है क्शानorang समझा रहा है क्या बोलगा हम है तो अगर हम लोग एक सीधी line खीचेंगे उस line के unit length पर जैसे 10 meter की line मेंने खीच दी तो 1 meter पर जितना force लग रहा है वो 1 meter पर जो force लग रहा है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे surface tension बोलेंगे समझा टेर हो गया या फिर इसको d e by d a भी कहते हैं, समझ में आ गया ठीक है ना, तो ये जो है surface change का क्या है, आपका formula है तीनों formula आपको अच्छे से याद रखने बहुत काम कहेंगे, ठीक है, unit क्या बनेगा बताओ, newton पर meter बनेगा, क्या बनेगा, newton पर meter बनेगा, और भी unit बन सकता है क्या, और unit बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, ये क्या बनेगा बताओ, ये तो work done है, work done का क्या होगा, joule और क्या होगा, meter, area का meter square तो, surface tension का unit क्या है एक तो newton पर meter है और दूसरा क्या है, joule पर meter square, दोनों equivalent है कैसे, meter से multiply, meter से divide करें, newton, meter जूल होगा है तो, इस तरीके से, तो इस चीद आपको ध्यान रखना है, इसके बाद newton पर meter हो गया, अगर आपको 9 पर centimeter से, 9 पर centimeter से, newton पर meter में convert करना है, तो multiply by 10 raise to minus 3 करना पड़ेगा, अगर आप 10 raise to minus 3 से multiply करेंगे, तो time पर centimeter से, वो, newton पर meter में convert हो जाएगा, ध्यान रखेंगे आप लोग ये shortcut, आपको कई problems में काम आएगा, बहुत handy होगा आपका time में चाएगा CET is about speed, जितनी अच्छी speed है, उतना आप अच्छा score कर लेंगे, questions का level बहुत ही top level का नहीं होता, CET में easy questions होते हैं, कि speed fast में करनी पड़ेगी speed fast कैसी होगी practice से, उसका एक ही वाही दिलाज है क्या है, वो practice, ठेक है clear होगे है, चल्वे, तो डी बाइडी आपको समझा दिया है मैंने, और ये इस तरीके से ये सारी चीज़ा आपके सामने आ गई, इसके बाद जो है, इसके बाद surface tension scalar A के vector है, surface tension scalar quantity है, surface tension किसी quantity है, surface tension scalar quantity है, ध्यान रखेंगे आप लोग, ठेक है clear होगे है, इसके अलावा और क्या बाते कर सकते हैं इसके बारे में, I hope मैंने surface tension की बारे में, आपको idea दे दिए, बैसे की लिए surface tension क्या है, surface tension एक property है, किसकी property है liquid की property है, liquid के कौन से पार्टी की property है, उसके surface की property समझ में आ गया, इस property में क्या होता है इस property में जो liquid की surface होती है कोई भी liquid, से water की बात नहीं कर लाँ है कोई भी liquid की surface होती है फिर दियानिए energy energy पड़िनेट एरिया समझा प्लोग गया इसके बाद में आपको समझा तो ये दुनुद यह समझा दिया यहां से यहां यह समझा दिया एसके बाद भी हम लोग पढ़ेंगे अंगल कमट आये चली तो अभी हम लोग साभेस टेंशन के बार में तो चुकर आप ज़ो है हम्लोग जो है अगिल of contact क्यू थे हैं अस् CPR असे एंगल of contact क्या होता है बहुतवी बिल्कुल फिक घबभ़ाने कानी बहुत असान ठीक चली तो एंंगल of contact क्या चीज हैrobeLE of contact समझेघ़को को अग अगर आपको जैसे वाटर एक liquid है, अगर आपको पानी पिना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, किसे solid में आपका यह utensil जो होगा, जो container होगा, उसमें आपको डालना पड़ेगा, तो आपका जो liquid है, वो solid के contact में आ गया, तो जब liquid किसी solid के contact में आते हैं, जो उसकी जो के तोर पर आप एक या देनर लेते हैं अपने लिया प्यॉर वॉर्टर & clean ग्लास नीचे बनाए過去 तेनों को आप क्या लेते हैं आप लेते हैं प्यॉर्टर रेंट खीकिंग उडेन खीर वॉटर ऐंड त्रीन ग्लास चील है तो यह दोनों जब क्या होंगे एक दुसरे के कॉंटाक्ट में आएंगे तब क्या होगा तब कोई भी एंगल नहीं होगा आपके जो वाटर की सर्फिस है ना लोग लेते हैं हम लोग लेते हैं यहाँ पर वही कंटेनर ग्लास का कंटेनर लेकिन अब इसके अंदर क्या बहुत है इसमें था वॉटर अब क्या बहुत है हैं अगर लगों के रोसीन ऐसीन भरने पर यह कुछ इस तरीके से सर्फेस हो जाता है अब ईस तरीके से यहां पर क्या ह temperatures नहीं ग्रोण कर गई लाफ कि एपने और पहनager और यहां पर चैनल और आप देखेंगчи गौर से तो यह तो क्विल्कुल बिलकुल क्या है फ्लैट लेकिन आप गौर से देखेंगे जो सर्फेस इसको बोलते हैं, POLJR की सर्फेस को बोलते हैं, तो यह जो आपको मिनिस्कास बन रहा है, Simon दो आप क्या बनाओ, टेंजन बना दिया यह मैंने, और यह आपने सॉलिट के सर्फेस ले लिए, तो यह जो एंगल बन रहा है ना इस एंगल को बोलता है एंगल ऑफ कॉंटक्ट एंगल बना कैसे एंगल बना है एक्यूट एक्यूट एंगल इसके बाद आप क्या करो यही ग्लास लो लेकिन अब इसके अंदर आप भरेंगे मर्कुरी अब इसके अंदर आप भरेंगे पारा भारा बनेगे आप जो मर्कीरी इसके इंतर बढ़तेंगे तो मर्कीरी भרने पर तरीमे इस तरीके से सर्फस ले लेता है। समझे है आगर आप यहाँ पर झो एंए ऄगे खेँ पर ये गंग से बनेगा अंगल बनेगा यापकी मिनिसकस है मिनिसकस स Trained यह आपके solid के surface इंदोने की बीश में एंगल बन रहा है यह एंगल क्या है अच्छों यह एंगल तो है समझा रहा है जानी क्या जब solid और liquid क्या होते contact में आते हैं तो जो आपके liquid की surface है उसको टेंजन ले लो और solid की surface ले लो तो यह दोनों मिलकर के क्या करते हैं एक एंगल फॉर्म करते हैं उस एंगल को हम लोग क्या बोलते हैं अब एंगल आफ कॉन्टाक्ट जो है वह इस बात पर डिपेंट करता है कि solid और liquid का पैर कौन सा है ग्लास ग्लास सब में है लेकिन ग्लास के साथ water होगा clean glass water होगा जीरोग ही विर तक एक बनेगा जो सब्सक्रेख कर दिया है यहां पर यह घुल और झान आफृट आप लोग picks इसके लिए एक और चीज़ जैसे आप लिक्विट पैर को चींज कर रहे हैं इसके बाद आप क्या करतेंगे इस अगर झाल चीज़ आप लोग जैसे आप लोग यहां पर यह जो आप का है ना क्या आपको आइंगल थोड़ा देंगा अगर बिंगे तो यह थीटा 18 डिगरी के असपास होजाता है समझा क्लिर हो गया दियान रखेंगे आप लोग कि जैसे आप लोग क्या करेंगे इंपिरिटी का अड़ करेंगे तब भी एंगल ऑफ कंटाक्ट बदल जाएगा तो एंगल ऑफ कंटाक्ट सॉलिड लिक्विट पैर पर डिपेंड करता है और इंपिरिटी है के नहीं है इस ब बढ़ाएंगे एंगल ऑफ कंटाक्ट कम होते जाता है समझागे तो कौन-कौन से फेक्टर पर डिपेंड करता है यह आपको मैं बता दे रहा हूं क्लिर होगा समझ में आगे तो इतनी चीज़े आपको जानना सफीशेंट है और भी चीज़े हैं कैसी ऐसे क्यों हो रहा है क चैनल तो यहाँ पर क्या हो रहां हो सकते इंदर तो यहाँ पर कैसे रहो है को इन ये उसे घृटबूर्ड को पकल कproector की घरा से और जायगा यहां दो गडर जाएक पक्ड़ीज़ेगा थे कंट समझा रहा है यहां पर क्या है यहां पर इन दो मॉलेक्टी पीच में क्या होगा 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 को यहां पर ने तरह तो यहां पर cohesive force क्या है,otesive force समझ में आ गया, यहाँ पर ओ cotton पूरुकि जितना cohesive force होगा उतना ही क्या होगा, cond Receive force दोनों क्या होगे, equal होंगे समझ आगे तो acute angle कब Bनता है obtuse कब Bनता है जब acute ळनता है, तब adhesive force जदा होता है cohesive force कम होता है और जब ऐसा खीचेगा तो यह सर्फेस बनेगा एक्यूड बनेगा तो यह आपको जो लॉजिक मैंने समझाया उससे याद रखने में असानी होगी पर एंगल कौन से चीज़ों पर डिपेंड करता है यह से वाटर को अगर क्रोमियम के कंटेइनर में रख दिया तो एंगल अपको समझा दिया यह बहुत काम की चीज़ है ठीक है उसके बाद ध्यान रखेंगे आप लोग के यहाँ पर जो है यहाँ पर कब एक्यूड बनेगा कब अप्टूस बनेगा यह में आपको चीज़ें समझा दिये ठीक है ठीक है चलो आई होब आपको यह समझ में आ गया होगा अच्छा इस पी यह जब 0 वाल करेगा और जब एक्यूट एंगल अप्टूस एंगल बनेगा एंगल अफ कंटैक्ट तो वो क्या करेगा नू वेटिंग करेगा इसी वाज़े से हम लोगा जो रेन कोट का कपड़ा होता है ना हम ऐसा मटेरियल सिलेक्ट करते हैं जो क्या करें वाटर के साथ में वनिटिक अप्टूस एंगल बनें अप्टूस एंगल बनाएं तो क्या करेगा वह जो आपका जो बारिस का पानी आकर के गिरेगा वह आपके कपडों को गीला नहीं रहेगा समझा तो यह इतना इंप्रॉटन अप्लिकेशन है इसका एंगल अगल अफ कंटाइक्ट का ठीक ना तो हम लोग एक्ट उफ टेंपरेचर एक्ट आप इसारी चीज़े हम लोग देखेंगे सब्सक्राइब तो सबसे पहले हम लोग क्या देखने सबसे पहले हम लोग देखने एफेक्ट ऑफ इंप्रॉडी का क्या एफेक्ट होता है फिर टेंपoses टेंशन पर तो इंपेरिटी यह से सलीबल इपृटी यह से आपका common solid जो आपका नमक होता है अगर आप क्या करतेंगे solubile impurity को add करतेंगे आपके liquid में for example water में add करतेंगे तो इससे surface tension और बढ़ जाता है धियान रखेगा अगर solubile impurity को हम लोग क्या करेंगे add करेंगे तो इससे surface tension क्या हो जाएगा increase हो जाएगा और अगर हम लोग क्या करतेंगे impurity जैसे हम लोग soap या detergent को हम लोग क्या करतेंगे add करतेंगे तो धियान रखेगा आप लोग अगर इसको add करेंगे तो surface tension इनके add करने से decrease हो राता है ठीक है reason क्या है CET reason नहीं मांगता CET जो है आपको सिफ concepts थोड़े बहुत पता होना चाहिए आपको बस इसके बारे में जाज करता है बच्चे की इसे के बारे में वो देखता है बहुत ज़्यादा in-depth concept नहीं मांगता है जबकि मैंने बहुत detail में पढ़ा है इस सारी चीज़ें मैंने lectures में cover की है तो आप लोग इसमें बेफे कर रही है देख्या चले अब जो है हम लोग देखेंगे कि effect of temperature क्या है effect of temperature temperature का क्या effect होता है surface tension पर most of the cases में जैसे आप temperature को बढ़ाएंगे जयांद रसुनी है temperature बढ़ाने पर surface tension decrease उठाता है most of the cases में लेकिन exceptions आपको मिलेंगे generalization कभी भी सही नहीं होता तो कौन-कौन से cases में molten तामबा हो गया यह पिगला हुआ तामबा है molten copper है या फिर आपका यह molten cadmium है यह cases में क्या होजाता है temperature आप बढ़ाएंगे तो surface tension कम होने के जगर बढ़ जाता है तो यह कुछ exceptions जो आप पर याद रखना है लेकिन generally क्या होता है generally temperature बढ़ाने पर जो आपका liquid होता है उसके surface tension कम हो जाता है लेकिन exceptions क्या है exceptions आपको मिलेंगे क्या है आपका molten copper या molten cadmium एकसेटरा ठीक है तो यह इसके exceptions है effect of temperature में अगर हम लोग relate करना चाहें इक particular temperature पर अगर हम लोग liquid को लेके जाएंगे तो उसका tension कितना हो जाएगा तो T is equal to यह तेंशन एट थीटा temperature पर is equal to T0 या T0 मतलब 0 degree Celsius भी जो टेंशन था surface tension into 1 minus alpha theta ठीक है ना तो यह formula से आप relate कर सकते है किसी particular temperature थीटा पर उस particular liquid का क्या surface tension है T0 इसमें क्या है 0 degree Celsius पर उस liquid का क्या surface tension था alpha क्या है बच्चो alpha constant है जो की temperature पर and nature of liquid पर depend करता है समझा है clear हो गया ठीक ना चलो बएग तो यहाँ तक आपको मैंने चीज़े समझाजी बताईए अब तक क्या क्या पड़ा हमने हमने सबसे पहले fluids के बारे में पड़ा fluids क्या होता है fluids basically ऐसे substances होते है जो basically क्या करते है flow करते है जैसे आपका liquid हो गया gas हो गया plasma हो गया उसके बाद हमने क्या पड़ा उसके बाद हमने surface tension के बारे में देगा या फिर D by D है, यूनिट क्या होता है, न्यूटन पर मीटर या फिर जूल पर मीटर स्क्वेर, समझा है, clear हो गया है, यह आपको बता दिया है, इसके बाद आपने क्या पड़ा, angle of contact के बारे में पड़ा, जब भी कोई liquid किसी solid के contact में आएगा, तो जो आपके liquid का meniscus है, उस पर tangent बनाओ, solid की surface लो, उनके बीच में जो angle बनता है, उसका हम लोग क्या बोलते हैं, उसका हम लोग angle of contact बोलता है, समझा, clear हो गया, तीन cases में आपको बता दियें कि angle of contact, जो सबसे पहला case होगा, उससे हमने क्या देखा कि angle of contact कभी बिल्कुल zero होगा, कब zero होगा, जो adhesive force, cohesive force बराब हो जाएगा, जब adhesive force जादा होगा, cohesive force कम होगा, तब क्या होगा, angle of contact acute बनेगा, और जब adhesive force कम होगा, cohesive force जादा होगा, तब आपको क्या बताया इफेक्ट ऑफ इंपुरिटी अगर आप सेलीबल इंपुरिटी डालेंगे तब क्या होगा बढ़ जाएगा लेकिन सोप डिटर्जेंट से क्या होगा सफिस टेंशन कम होगा समझाया क्लीर हो गया चलो इसके बाद जो है अगर तो उसके आपको मिलेंगे मॉल्टन कोपर या मॉल्टन कैडमियम वाले केस में टेंपर सर्फेस टेंशन जो है बढ़ जाता है चैन अगर आप उसको रिलेट करना चाहते हैं तो यह इसके लिए वामला में आपको बता दिया है समझा एक ऐसा Supremeisses पर आपका कोई भी लिवी कई सेवरे चाहता है उस टेमपरेचर ऊब एक जीरो जाता है जिए समझा गया याद रिशेंगा έङ चलो में ऐसके बढ़ना है इसके बाद में आपको परणता होकर अपना यह न्हीं Jadi देखें या राइज ओब लिक्विड इंदी कैपिलरी ट्यूब या कैपिलरी एक्षिन यह सारी चीज़ है यह बहुत इंपॉर्टन यह सवाल आने की प्रोबबरिटी सबसे आधे अगर मैं आप से कहूं कि सरफेस टेंशन का ऐसा कौन साप्र है जिसे सवाल आने की अचे है बहुत जादा क्वेशिन जाते हैं या तो डॉप पर सवाल आएंगे कोलेज हो गया या स्प्लिट हो गए जा तो एसेंट फॉर्मुल है मैं दोनों कवर कराऊंगा बेफिकर रहा बिल्कुल ठीक है चलो आज़ो आज़ो इसके बाद जो है अभी हम लोग क्या देखने जा रहे हैं कैप लेक्षिन बोलो एसा इंट फॉर्मुला बोलो यह है हमारा अभी अभी डिसकेशन आई है अगर हम लोग क्या करते हैं कोई यह तो नीचे की तरफ आ जाएगा समझा रहे क्या बना या तो उपर की तरफ चड़ जाएगा या तो नीचे की तरफ आ जाएगा जब एक्यूट अंगल होगा तो लिक्विड क्या होगा राइज होगा और जब अप्ट्यूस अंगल बनेगा तब क्या होगा लिक्विड क फॉल हो गया तो यही क्या है कितना लिकविड का राइज या फॉल होगा उसे कपन क्या गेते हैं अपना है यहां पर जो आपका यहाँ पर देखो ऐसा है इसमें जो water उस इतना हिस्सा लेते हैं अगर यह मिनिस्कस का water liquid हो यह लो water मैंने मान लिया liquid अगर मिनिस्कस के अंदर का liquid पर consider कर लिया जाए तो formula changes to h is equals to 2t cos theta divided by rho rg minus r by 3 समझा गया यह होगा जब मिनिस्कस का liquid भी consider कर लिया जाए वहला जनरली यही formula बनता है समझे clear हो गया इसमें थीटा के angle of contact टीका है सर्फेस्टेंशन रोगा density of the liquid r का radius अब दी आपका वहाँ पर जो भी बोर होगा उसका g क्या है acceleration due to gravity समझे यहां से देख करके समझ में आ रहा है बाकी चीज़े के constant हो गई तो h is inversely proportional to r होगा समझा देर हो गया जितना पतला आपका बोर होगा तो रेडिस उसका तगम होगा तो जितना कम radius होगा हाइट उसकी उतनी ज्यादा होगी यानि पानी उतनी ज्यादा ऊपर तक चड़ेगा समझ आया तो इसको इससे लिख सकते हैं एच वन अपॉन इसको कहते हैं ज्यूरिंज लौ ठीक है वेरी इंपॉर्टेंट हां अच्छे से करके जाओ उसको ठीक है क्या कहते हैं समझें चलो वे तो यह आपको मैंने समझा दिया है अब इसके बाद इसमें कुछ और पॉइंट्स भी बन सकते हैं वह पॉइंट्स के हैं मैं आपको बताता हूं जैसे अगर हम लोग क्या कर देंगे हाइट इंसफीशेंट लेंद का अगर हम लोग क्या है मतलब यह है कि पानी जो चड़ सकता है मान लो दो सेंटिमेटर तक का है और जो आपने पानी कितना लेगा ऐसा नहीं हुआ संचरेर हो गए कि अपनी हाइट वहीं तक चलेगा बिलको लेइक संटिमेटर ते कि चलेगा और अपने DBS को चेंज कर 01 संद्स क्रेपटि थाष्यों रखना कि रिघंच कर लेगा उतनी हाइट चड़ेगा और क्या क्या रिडियरेश को चंज कर ले तो एक्वेशन लगा करके सॉल्फ कर लेना सीटी आप मैं इसका पूरा लॉजिक समझा सकता हूं आया कहां से क्यों आया क्या आया लेकिन इसके उपर आदे घंटे का लेक्चर बन सकता है सीटी यह सब आप से डिमांड नहीं करता सीटी बस आपको बोलता कि हाँ यह ऐसा है से कश में यह लगेगा बस उसको याद कर लो तो उसके बाद किया इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगए क्या क्या करतें हैसे इस पैसे ऑगर इसे सपर कर देंगे सब्सक्राइब कर देंगे सब्सक्राइब कर देंगे तब यह सारी चीज़ आपको बिता दी मैंने और अगर यह अगर देंगे यह लिफ्ट में भीज़ देंगे तो उसमें क्या होगा एक्सेलिशन हो रहा है जिरू हो जा रहा है यह वह क्या करेगा वह बिलकुल टॉप पर आके रूख जाएगा समझे वह इंफाइन हाइट तक नहीं चुड़ जाएगा ज्यान रखना इस चीज का कि अग क्या हो जाएगा जिए का 10 हो गया रिए अपस इतना रखना है इसके और हो इसके धीर भॉजिक है वह सेटी के लिए टीले रिक्वाइट नहीं नहीं है तो यहां तक सारी चीजे समझ में आई अगर क्या करेंगे अगर आप और एक का लेकर करेंगे तो कितनी हईट तक आपका लिक्वीट चर जाएगा उसके लिए हम लोग क्या कर देंगे अगर हम लोग जो मिनिस्कस के अंदर का लिक्विड है उसके भी वेट को कॉंसेटर करेंगे तो हम लोग के पास क्या फामुला बन जाएगा टूटी कॉस्टिटा अपाउन रो आर जी माइनस र भाई त्री समझा यह अपने पास आ जाएगा उसके ब सब्सक्राइब करेंगे और अगर क्या कर देंगे क्या अपनी फूल लेंग तक आ जाएगा समझा यहां तक मैंने आपको एसन फामुला बता दिया अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे हमारा सोब बबल पर जाएगे आए जाले वीडिया लोग हमारे आगे वाले पार्ट पर चलते आगे वाला पार्ट क्या है इसके बाद हम ढूंक सो जैक तो आप सोबहाल वाला केस क्या है आई उसको समझते हैं तो सोब बबल तीक ना एक से बीखलोगण एक air bubble होगा ठीकिए ना अब अगर आपका जो बबल है उसमें अगर यहां पर देखो एक inside pressure है और एक outside pressure है तो अगर आप चाहते हैं कि P inside minus P outside यानि P excess pressure आप निकाल ले है ना सिप्रिल सी बात है सबस्था है इंदर प्रेशन जादा है अगर दोनों साइट pressure बराबर तो इस अगर जी से य πα नडर प्रोड से क्का से इसमें आपका सोप गृपल वाले के इसमें कितना होगा अगई छीज बाद अगर हम क्लिक्वॡ द्रॉप की बात करेंगे तो लेगजू डॉप में आपका excess pressure आएगा P I minus P O is equals to होगा 2T by R ठीके ना यहापका क्या है P excess pressure समझा? clear हो गया? कि इस तरीके से यह चीज का आपको धियान रखना है ठीके इसके बाद जो है अगर आपका air bubble होगा बच्चों air bubble होगा और कैसे कैसे जाते हैं भी बता देता हूं में air bubble जो है वह आपको बता देगा एक container है container का container में कोई liquid भरावा है उससे कुछ edge height नीचे एक air bubble है तो अपिर edge height नीचे अगर आप air bubble है तो inside कितना pressure होगा तो उसमें p atmosphere होगा atmospheric pressure plus क्या होगा hro g होता है plus उसमें होता है 2t by जो भी उसका radius होगा 2t by r समझें तो inside इसका pressure इतना होता है ठीक है air bubble जो की free surface of the liquid के से edge height नीचे है समझा क्लिर होगा तो यह चीजे मैंने आपको समझा दिए इसके अंदर यह सब formulas बहुत अच्छे से याद करिएगा ठीक ना clear होगा चली तो यह मैंने आपको बिता दिया अब जो है कुछ और formulas बताता हूं मैं आपको आई है कुछ और formulas क्या है जैसे अगर दो आपके सोब बबल जो है कुलेज हो जाए कुलेज का मतलब क्या होता है कुलेज का मतलब होता है कंबाइन हो जाए ठीक है दियान रखेगा यह सब common words है तो अगर आपके क्या हो जाए, दो एर बॉबल्स क्या हो जाए, कोलेज हो जाए दोनों क्या हो जाए, कंबाइन हो जाए, तो एक का रीडियस R1 है दुसरे का रीडियस क्या है, R2 है, दोनों कंबाइन हो जाए अगर दुनों कोलेज हो जाए तो जो नया रेडियस बनेगा बच्चों नया जो बबल बनेगा उसका रेडियस है क्या है आर है जो आर होगा वो होगा अंडर रूट आफ आर वन स्क्वेर प्लस आर टू स्क्वेर समझें डिरिवीशन करा सकता हूं में रिक्वायमेंट नहीं है पस याद रखो कि दो अगर सोब बबल क्या करते हैं कोलेज होते हैं कंबाइन होते हैं इसके बाद अगर क्या है दो सोब बबल अगर आपके कॉंटक्ट में थो इस तरीके से इसका इनका जो यह जो बन रहा है इंटरफेस पर इसका एसका रिडियस क्या है आज बनाता है ऐसे ऐसे कुछ होगा यह है ऐसे कुछ होगा यह है ठीक है ना इसका रिडियस आट वे इंटरफेस पर यह एसे सरकल कम्प्लीट कर लिया जाए तो इसका जो भी रिडियस बनेगा जो आर बनेगा वार क्या होगा र होगा आर वन आर टू अपान डू माइनस आर वन समझे तरीके से जो इंटरफेस पर जो रिडियस होगा जो बनेगा आपका उसका फॉर्मला यह याद रखिए को जैसको इसके बात जो है अगेर बबल्स को क्या कर दिया जाए और ने गिटिव हो ठीक है ना तब क्या होगा लगे इनको चारज दिया जाए पॉजिटिव या नेगेटिव तब दोनों केसे स मे में जो रीटियस होगा ना वो बड़ेगा क्यों बढ़ेगा बताइए फूथ होगे फिफफ्थ होगे सिक्स्थ पॉइंट वर्बस को क्या कर दिया जाए या नेगेटिव चार्ज दिया जाए ठीक ना दोनों केसे में क्या होगा बढ़ेगा क्यों बढ़ेगा सिंपल सी बात है हमने इलेक्र स्टाटिक्स पढ़ा था तो वहां पर हमें बढ़ाते हैं बच्छों को कि अगर इन पर पॉजिटिव चार्ज आगे तो आगे सब पॉजिटिव आपस में क्या करेंगे दूसर से रेडियस बढ़ गेगा समझा क्लिग शायर यूझी यह अएपको बतया दिए मैंने उसके बाद क्या अगर आप एक सोम बबल को ब्लो करना चाहते हैं तो कितना वरक मदेगा टू ब्लू ऑ सों बबलू को अगर इसका फार्म्ला है और गेस्ट बबल के बजाए आपका क्या होगा लिक्विड ड्रॉप होगा लिक्विड ड्रॉप तो ये जुव लगड़ॉप होगा तो ये जो वर्कड़ण का फानला है वह 4 पाइटी इन्टू स्मॉल आर्टू स्क्वेर माइनस आरवन स्क्वेर कर देते हैं इसको ठीक है क्लिर होगे चार होगे तो यहां तक आपको मैंने समझा दिया अब मैं आपको कुछ और यूस्फुल इंफ्रमेशन देता हूं तो अगर क्या हो जाए अगर एक ऐसे करिए इसको क्या करेंगे तब क्या हो तो एक बड़ा डॉप इस तरीके से इसका रिडियस क्या है इनका रिडियस क्या है इस है अब हम लोगों क्या करना है यह क्या करने में हमको कुछ क्या करना पड़ेगा यहां पर तो तो टोड़ने क्लिए इन रखेंगे तो यहां से यहां जाएगा तो घले पर ठाहिक पर धितना धाता टेके ना तो volume of the bigger drop is equals to n times volume of smaller drop one small drop drop let को volume of bigger drop क्या होगा वो होगा 4 by 3 pi capital r cube और यह क्या होगा 4 by 3 pi वज़े क्या होगा small r cube ठीक है 4 by 3 pi 4 by 3 pi cancel हो गया बताओ बचेगा क्या यह बचेगा r cube is equals to n into small r cube तो r is equals to क्या होगा n raise to 1 by 3 और small r समझे क्लिर हो गया तो इस तरीके से यह अपने पास क्या आगया यह radius आगया तो यह अपना क्या है radius हो गया bigger drop का smaller drop से इन दोनों को मैंने क्या कर दिया connect कर दिया अब यहां पर जो है कितना work done होगा वो मैं आपको निकाल करके बता सब्सक्राइब देखिए तो यहां पर हमारे पास dw is equals to क्या आगया टीडिया आगया तो यह क्या होगा यह होगा एक टू माइनस एवन ठीक ना तो देर्फोर क्या होगा बच्छों देर्फोर डेर्फोर डीडवली इक्वस रोटी इंटू डीए क्या है इनिट्व क्या होगा फाइनल एरिया यह क्या है इनीशल एडिया समझ दारा कि ऑनल ट्रीobile हम आफ डचारोगया व्रह प्यादिदर्यगों प्र॥ेस यहां होगा अन। तो T into क्या common आ सकते हैं बताओ यह होजाएगा 4 pi T अंदर क्या बजाएगा n small r square minus capital r square तो 4 pi capital T into यह आपके पास क्या है अगर आप इन दोनों को देखेंगे स्कोर्ण किया होगा है तो क्या होगा इसकी स्क्वेरिंग कर देंगे तो बताओ क्या होगा र-square दीप्च्व होगा यह 2 वा है एक होजाएगा small r square तो capital r square की जगा बच्चों क्या लिख सकते है capital r square जैगा लिख सकते हैं आप n-2 by 3 , समझा , ठीर हो गया ? n को भी कॉमन ले सकते हैं आप लोग जैसे आप लोग को ठीक लगे वैसे आप लोग करना ठीक है ? n को कॉमन लेके तो यहाँ पर इसको पहले स्प्रेट करने के चाहिए मैं आप लोग तो यहाँ पर आप को समझा दिया ? अब इसके बाद आभीं ौद्ल ने में लोगों क्या जेगी है अब इनरजी कौन करेगा एक्सटरनल बारे में इंफिर नहीं आए। अगर एक्स्टरनल एजन ने वर्क नहीं किया है तो एनर्जी कहाएगी का से इसके इंटरनल एजिट थर्मटानिमिक पढ़ाया था मैंने इंटरन एनर्जी अगर कम होगी फिर यूज्ट करके तोड़ गया तो इंटरनल एजी कम होगी तो टेमपरेचर इस फंक्शन ओप इं इंटरन एजी भी कम होगी और टेमपरेचर भी कम होगा ठीक है तेरो के चलो विए सेकेंड केस में क्या होगा कि बहुत सारे ग्रॉपलेट्स जो है कोलेस यानि बेसिकली कंबाइन होकर के एंग्रॉप बनाएंगे समझे इनका रिडियस क्या है स्मॉल आइसका रिडियस क् केस हो जाएगा तब आप लोग वहीं निकालना है वंगन इस इकवस्ट्व टीन टू क्या होगा दिये होगा टीन टू हो जाएगा एंट्रॉप यह जो बड़ा होगा उसको में पहले लिग दूँगा ठीक है ना इरिया बिगर माइनस एरिया स्मॉल ठीक है ना चलो बी तो सबिकर किसका इन का है तो क्या होगा यह जाएगा आपका एंट टाइमस 4 by r square minus क्या होदाएगा 4 by capital r square ठीकिना तो फोर पाइगा capital T टी जिए यह जाएगा n r square minus capital r square सम्झा त्रीड होगा सेम वह कहानी फिर से आप repeat कर सकते हैं क्या repeat करेंगे कि यहां यहां पर n टाइम्स क्या होगा 4 by 3 by small r q with equals to 4 by 3 by capital R qp ठीक ना इन सबको volume क्या है volume लिखा है मैंने तो n टाइमस यह पूर्वाल्यूम एक का वल्यूम सारी n टाइमस एक का वाल्यूम इस इक वल्यूम इस पूर्वाद तो सब्सक्राइब निकाल सकते हैं इसके बाद कुछ इंपॉर्टन फैक्स आप लोग देख लीजिए जैसे हम लोग ने क्या देखा था कि हमारे जो डिटर्जिंट वगेरा होते हैं यह क्या करते हैं डिटर्जिंट जो है वो और स्वेस्टेंशन को कम कर देते हैं समझा एक्वेर होते हैं तो डिटर्जिंट जो हो गया है नियान रखेंगे लिटर्जिंट और सोप क्या करेंगे एंगल अ पूंटाक को कम करेंगे सर्फ इस तेंशन को कम करेंगे जो आपके वाटर पूफिंग एजन्ट होते हैं हम लोग जो है बताता हूं थोड़ी स्टॉरी हम लोग ना जब छोटे थे हम लोग फोट फ्रोर पे रहते हैं तो हमारा घर जो है बारिश लेडेंब बहुत लीक करता तो हमारे जो बिल्डिंग के सेक्रटरी थे तो उनको कहते हम लोग के पाया आप ऐसा भी नहीं कि एक पर्टिकलिट जगा लीक करता था वह बहुत जगा से लीक करता था हम लोग उसी हालत में पड़ते थे छोटे था हम लोग फिफ शिक्स स्टैंगर्ड में थे कुछ तो ऐसा हो गया कि हम लोग बोलते थे घर वाले कहते थे अरे वह चैमिकल डालो ना उपड़ो चैमिकल दालने से क्या होगा वह पानी अंदर नहीं आएगा हम लोग टॉप फ्लोर पे है चार्ज माली की विल्डिंग थी तो बारिश में लीक करता था तो वह तो चैमिकल क्या हो और होगा उससे यहिए हो जाएगा उससे कि बेसिकल्झ वाटर्प्रूफिंग इजिन तो ना वह एंगल ऑफ कॉंटक को बढ़ा देता है एंगलफ कॉंटक बढ़ेगा तो क्या बताए था हमेने वह वेट ही नहीं करेगा सर्फिस को तो पानी उसको पार करके सीलिंग तक पहुंचे गई नहीं समझा ये फंडास के बिचे चलो आजो तो कहां पर रहते हैं हम लोग यह आपको बता दिया और फैक्ट्स क्या बताने हैं और कुछ हैं हाँ अगर यह देख लो यह भी कभी कोई सवाल मिलते हैं दो प्लेट से बहुत नजदिक नसी के जैसे वह जो कवर सब्सक्राइब करना बहुत मुश्कुल होता है कि बीच में थोड़ा सा पानी चले जाए होता है वो डाइसेक्शन करते हैं तुमने तो विजार प्रैक्टिकली नहीं किया बच्चों ने ठेक है तो जो भी है तो पता ही होगा इसके बीच में कोई लिक्वेड है जैसे सब्सक्राइब करना पड़ेगा इनको दोनों को सेपरेट करने के लिए सेपरेशन को बढ़ाने के लिए समझा ठीन है इसके अलाबा जो आपकी offer होती है उनको पूटेंश एनरजी सबसे जएघन रखेंगा ठीक है ठीक है यह बिचे में आप लोगों में ने उसके बाद कुछ चीजों और बतानी है जैसे अगर वो इसकी सर्फेस पर कोई नीडल रखी है क्या है कोई नीडल है कोई वायर है तो उसको उठाने के लिए कितना फोर्स लगाना पड़ेगा तो टेंशन का फॉर्स अपन लेंद्ध या फोर्स क्या और यहां पर अपने को फ्लाइट सर्कुलर प्लेट रख दिया इसको उठाने के लिए कितना फोर्स लगाना पड़ेगा तो टी इंटू क्या होगा टू पाय आर कितना लगाना पड़ेगा कितना फोर्स लगाना पड़ेगा हो जाएगा टी इंटू टू पाय क्यापिटल सब्सक्राइब और अगर कोई फ्लाट जैसे आपका यह यह स्क्वेर प्लेट है स्क्वेर प्लेट के लिए फॉर्स किता लगाना पड़ेगा टीन टो फॉर लगाना पड़ेगा समझा तो यह आपको सम्झा दिया मैंने अब इसके बाद जो है आप लोग यह बेसिक चीज़े हो गई अब एक और चीज़ बची है वह क्या आपका विस्कॉसिटी वाला पार्ट थोड़ा सा हाइड्र डाने मिक्स वो समझाता हूं चलिए अठीक है तब ही हम लोग क्या करते हैं हमारे विस्कॉसिटी के पार्ट पर चलते हैं इसकॉसिटी का पार्ट है चोटा सा ही है और थोड़ा सा मुझे स्टोक्स लोग बताना है और आपको हाइड्र डानेमिक्स में क्रिटिकल विलॉसिटी रिरोंड जोनोगा और यह इसका सिनॉपसिस कंप्लीट होगे तो विस्कॉसिटी का मतलब क्या पता है मैंने जो बच्चे मैं से पढ़े हैं उनको पता होगा व उसको हम लोग क्या कर सकते काई सारी लायर मेंजिन कर सकते हैं तो कोईबी दो लेयर के बीच में जो इंटेरनल फ्रिक्σεंद होता है उसी हम लोग है क्तना फॉर्स लगाते हैं माइनेश डिवील ई-ध यहानु डिभी ऐसको कहते हैं विलॉCITY कितना है इसके बाद जो है आपका जो कोईफिशन्ट विसकॉसिटी में इटा है इटा को जो यूनिट होता है वो था पॉइस कौन से सिस्टम में सी जी एस सिस्टम में क्या होता पॉइस और पॉइस्विल इस पास्कल सेकंड पास्कल सेकंड और पास्कल सेकंड इसा पता है और यह सेकंड तो इसा भी लिख सकते हूं इसको तो मुझे कोई बिता सकता है कि इसके डाइमेंशन क्या बनेंगे इंपोर्टेंट एटा के डाइमेंशन कई मरतबा आए हैं आपके एक्जाम में पास्कल का क्या होता पास्कल इस बिसी के लिए अब का प्रेशर इसको आपको मैंने बिता दी है इसके बाद आगे बढ़ते हैं आगे ध्यान रखेंगे जो आपको सॉलिट का फ्रेक्षन होता है वो एरिया से इंडिपेंडेंट होता है इसके बाद हम लो, गया इसके बाद हम लो, क्या होता है बहुत हएज किस रोंस क्या है अगर आपके ख्रोगки कि इनहीं के लेता है इस की देंसेटी हें कि गया लेता है इसके अन्दर हम में कहुंद तो री जिए था नीचे के तरफ आएगा तो नीचे की तर्फ भेड लगला ओपर क्या लगएगा बॉयंट फो ge यह उपर्ट फोस्तों दूसरे को चैंसल कर देंगे और यह टर्मिनल विलासिटी इसक्राइगा मॉव करना शुरू करते समझा एक तर्फ लगेगा इतना लगता है सब्सक्राइब कर देंगे तो कुछ टाइम के बाद यह क्या करता है अपनी कॉंस्टेंट विलॉसिटी चीव कर लेता है क्यों अचीव करता है विलॉसिटी का जो फॉर्मुला है वो डिराइफ करने की जुरती याद रखना है अम लोगो टू बाइन आइन आर स्क्वेर जी रो माइनस सिग्मा अपन इटा तो ग्रिटिकल विलॉसिटी का जो फॉर्मुला है वह यह है समझे इसने सिग्मा आपकी स्विर की डिन्सिटी मिटालिक समय आपको मैंने समझा दिए इसके बात आगे बढ़ते हैं अब हम लोग की बात करते अब है अब टर्मिनल विलॉसिटी अब हुए अब प्या करें है इसके बात अब तक फुलूइट चल नहीं रहा था अब जो आपका chapter का synopsis complete रजाता है तो आप क्या होगा अब hydrodynamics के हम लोग बात करते हैं तो hydrodynamics में क्या होता है hydrodynamics में आपका जो है fluid जो है move करता है है जब fluid move करेगा तो उसके अलग-अलग type होते हैं जैसे आपका streamline कहलो streamline flow है ना flow जब करता है या फिर आपका turbulent कहलो streamline laminar streamline मतलब क्या जो एक पर्टिकलर पात को फॉलो करेगा बिल्कल ordered motion होगा वो streamline flow होता है लेमिनार भी वैसी plane में चलेंगे laminar flow ordered motion turbulent मतलब zigzag disorder motion जो आपके fluid के flow का होगा उसको गावल लेंगे turbulent flow ठीके ना अब यहां पर एक velocity होती इसको बहुते क्रिटिकल विलासिटी को क्रॉस कर दिया जाए क्रिटिकल विलासिटी को क्रॉस कर दिया जाए तो जो आपका streamline flow है वो क्या हो जाएगा उसका formula क्या है वो है आर इटा अपॉन रोडी याद करने के ट्रिक बताया था मैंने रीटा रोडी सब्सक्राइब आगया रीटा और रोडी देख शो आता है न तो रीटा रोडी ठीक है तो याद इससे रख सकते हैं आप लोग इसमें जो आपका यह यहाँ पर आर जो है न यह आर जो है आर क्या है आर है रिनॉल्स नंबर घया रिनॉल्स नंबर तो आर का फॉंडला क्या बनेगा वी सी रोडी डिवाइड रके यह मिटा हो जाएगा तो Upper आपके रिनॉल्ट से कम हैं तो यह स्टीम लाइन फ्लो रूसन की रेंज में जैसा आपके टैक्स बुक के रही है उसके बारे में इसके इसरोटों से रहा हूं तो जितना पाट आपके syllabus में दिया था मैंने detail में cover किया जो जो पाट आपके problems में काम आना वाले था उसको मैंने बहुत अच्छे से बताया आपको सारी चीज़े तो अगर कोई doubt हो कोई confusion हो तो मुझे comment section में बताइए और प्लीज अपने दोस्तों के साथ में उसको share करें यार सब्सक्राइब करें तो प्लीज इसको अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें ताकि हम ज्यादा ज्यादा लोग की help कर पाएं ऑके थैंक्यू